नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम आपको बात करने वाले हैं कि UP Police Constable की जो भर्ती है उसका form जो है वो सही तरीके से किस तरीके से कैसे भरेंगे, वो सारा तरीका आप लोगों को step by step बताऊंगा। कुछ चीज़ें जो हैं वो इसमें अपडेट की जा चुकी हैं। पहले जो थे इस तरह के इंटरफेस नहीं आ रहे थे, अब जो इंटरफेस है इस तरह के इंटरफेस यहाँ पर आ रहे हैं। तो आप लोगों को इसकी जो ऑफिशियल साइट है रिक्वायरमेंट वाली U P P V P V dot G O V dot in की ऑफिशियल ये जो साइट है रिक्वायरमेंट वाली साइट पर आपको आना होगा। साइट पर आप आएंगे तो सबसे पहला वाला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, आरक्षी नागरिक police के पदों पर सीधी भर्ती 2023, पदों की संख्या 60,244, आवेदन की अंतिम तिथि 18/1/2024। तो आप लोगों को form भरने के लिए इस वाले जो ऑप्शन पर लिंक मैं आपको दिखा रहा हूँ, आवेदन करें, जो ये पीला पीला दिखाई दे रहा है इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा, आप यहाँ देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर ये डेट्स दिखाई दे रही होंगी। अब आपके सामने सेकेंड ऑप्शन पे दिखाई दे रहा है वैकेंसीज। तो मैं आपको बता देता हूँ कि किस किस कैटेगरी के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज हैं। वैकेंसीज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे जनरल के लिए जो है वो 24,102 सीटें हैं, ओबीसी वालों के लिए सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ पद हैं, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 6,024 पद हैं, एससी वालों के लिए 12,650 पद हैं, एसटी वालों के लिए 1204 पद हैं। टोटल जो पोस्टें हैं 60,244 पोस्टें हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को ऑनलाइन करने के लिए एक चार्ट दिखाया गया है, how to apply, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों का जो चार्ट होगा कि आप लोगों को ऑनलाइन जो आवेदन है वो किस तरीके से कैसे करना है, वो सारा डायग्राम यहाँ पर दिखाया गया है, सारे स्टेप्स दिखाए गए हैं कि आप लोग किस तरीके से कैसे अप्लाई करेंगे। तो आपको how to apply वाला जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग जो डिटेल्स जो है वो ये देख सकते हैं कि आप लोगों को किस किस तरीके से कौन कौन से स्टेप जो होंगे वो कंप्लीट करने होंगे। अब आपको लास्ट जो ऑप्शन है मैं आपको दिखा देता हूँ, टेक्निकल हेल्प डेस्क। अगर आप लोगों को form भरने में कहीं पर कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है और तो आप लोग jankari को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप लोग जो है किस तरीके से कैसे jankari प्राप्त करेंगे, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं पहले जो थे एक ही नंबर दिखाई दे, दे रहा था, लेकिन अब जो नंबर्स हैं वो अपडेट्स कर दिए गए हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं, आपको अगर form भरने में कोई दिक्कत आती है टेक्निकल तो आप लोग इस पर संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का जो समय रहेगा सुबह 10 बजे से शाम 6:30 बजे तक रहेगा। अब हम बात करते हैं ऑनलाइन करने के लिए। तो ऑनलाइन करने के लिए आपको form भरना है तो अप्लाई ऑनलाइन वाला जो ऑप्शन आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। मैं आप लोगों को यहाँ पर step by step सारा दिखाऊंगा कि आप लोग रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट तक आप लोग किस तरीके से कैसे अपने जो form होगा वो भरेंगे। बाकी किसी को form भरने में कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है तो आप लोग कमेंट्स में jankari को प्राप्त कर सकती हैं। अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे व्यक्तिगत विवरण, आप लोगों के सामने ये इंटरफेस आएगा। अब आप लोगों को जो डिटेल्स भरनी होगी, आवेदक का पहला नाम, आप लोगों को अपना प्रथम नाम भरना होगा, अंतिम नाम दूसरे कॉलम में भरना होगा, आप लोगों को अपना जो पूरा नाम होगा वो तीसरा जो कॉलम है यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, ये घेरा करके इस वाले ऑप्शन पर आपको भरना होगा। डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, पिताजी का नाम डालना होगा, माताजी का नाम डालना होगा, जेंडर चूज करना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, कंफर्म मोबाइल नंबर डालना होगा, आधार नंबर डालना होगा, ईमेल आईडी डालनी होगी, कंफर्म ईमेल आईडी डालनी होगी। यहाँ से राष्ट्रीयता जो होगी वो आप लोगों को यहाँ चूज कर लेनी है, इंडियन। ये सारी डिटेल भरने का नीचे आप लोग आएंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है, अन्य सूचनाएं हैं, क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं? अगर हैं तो यस कर देंगे। अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है, क्या आप S C, S T, O B C, E W S के अंतर्गत आयु में छूट और आरक्षण में छूट चाहते हैं? अगर आप छूट चाहते हैं आरक्षण में और आयु में तो उस पर यस कर देंगे। यस करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपने मूल निवास का जो विवरण होगा वो भरना होगा। मूल निवास आप लोगों का किसके द्वारा जारी किया गया है वो आप लोगों के मूल निवास पर लिखा गया होगा नीचे साइड में, मूल निवास जो है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है। दाहिनी तरफ आपको नीचे की तरफ दिखाया गया होगा कि मूल निवास जो है वो आपका कौन जारी करेगा। तो यहाँ पर जो मूल निवास जारी करने वाला जो अधिकारी है वो हम लोग यहाँ से देख सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, सब डिविजनल मैनेजर है। तो जो होता है एसडीएम, सब डिविजनल मैनेजर जो होता है मूल निवास को जारी करने वाला अधिकारी होता है। आप लोग उस पर देख भी सकते हैं। यहाँ पर सब डिविजनल मैनेजर वाला जो ऑप्शन है, सब डिविजनल एसडीएम, ये वाला जो ऑप्शन आप लोगों को नीला नीला दिया दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करना मूल निवास प्रमाण पत्र निर्गत करने की तिथि, मतलब किस दिन आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वो जारी हुआ था, बना था, वो आप लोगों को यहाँ भरना होगा। भरने का मूल निवास प्रमाण पत्र क्रम संख्या, मतलब सर्टिफिकेट नंबर जो होगा वो आप लोगों को यहाँ भरना होगा। भरने के बाद आप लोगों का नेक्स्ट स्टेप है गृह जनपद, आप लोगों का जो जिला है वो जिला कौन सा है, जिला चूज कर लेंगे। जिला चूज करना, अब आप लोगों को श्रेणी, मतलब आप लोग जो छूट चाहते हैं आयु वर्ग में और आरक्षण में, तो आप लोग किस श्रेणी से आते हैं वो कैटेगरी आप लोगों को यहाँ पर चूज कर लेनी होगी। मैंने यहाँ जहाँ जिला चूज कर लिया है तो यहाँ पर जो कैटेगरी होगी वो कैटेगरी चूज कर लेंगे कि आप लोग किस कैटेगरी से आते हैं, general, S C, S T, O B C, जिस भी कैटेगरी से आप लोग आते हैं वो कैटेगरी यहाँ पर चूज कर लेंगे। जैसे ही कैटेगरी चूज करेंगे तो आप लोगों का कैटेगरी का जो विवरण होगा वो आप लोगों को यहाँ पर भरना होगा। अब यहाँ पर लिखा है श्रेणी प्रमाण पत्र निर्गत करने वाला प्रदेश, मतलब जाति प्रमाण पत्र जो है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है। जाति प्रमाण पत्र जो है वो तहसीलदार के द्वारा जो है वो जारी किया जाता है। अब बाकी आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स में देख भी सकते हैं कि आपका जो जाति प्रमाण पत्र है किसके द्वारा जारी किया गया है। वहां पर सारा सिंबल लिखा होता है कि किसके द्वारा ये जो है वो जारी किया गया है। वैसे तहसीलदार के द्वारा जो है ये जारी किया जाता है। अब यहाँ पर डेट डाल देंगे कि किस दिन आपका जो प्रमाण पत्र है वो जारी हुआ था। अब आप देखेंगे श्रेणी प्रमाण पत्र क्रम संख्या, सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा और सर्टिफिकेट एप्लीकेशन नंबर आपको, आपको नेक्स्ट वाले कॉलम में डालना होगा। अब आपका नेक्स्ट ऑप्शन है, क्या आप स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं? अगर आप आश्रित हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर देंगे। क्या आप उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, आपके पास आवश्यक प्रमाण पत्र है? अगर आप लोग इसके पात्र हैं तो यस, इस पर यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। क्या आपने होमगार्ड के लिए न्यूनतम तीन वर्ष की सेवा की है? अगर की है तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं? अगर हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। अब आप लोगों को आएगी शैक्षिक योग्यता, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल। आप लोगों को हाई स्कूल और इंटर की जो डिटेल होगी वो भरनी होगी। हाई स्कूल आपने किस बोर्ड से किया था वो बोर्ड लिखना होगा। उत्तीर्ण करने का वर्ष और महीना वो आप लोगों को यहाँ पर लिखना होगा, या आप इस कैलेंडर से, ये जो कैलेंडर दिखाई दे रहा है इस कैलेंडर से आप लोग चूज कर लेंगे। कैलेंडर से महीना और साल चूज कर लेंगे। परिणाम की स्थिति, तो यहाँ पर आप लोगों को जो पास होगा वो सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को रोल नंबर डालना होगा और उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट जो कॉलम है certificate number, marksheet serial number आप लोगों को ये डालना होगा। उसका इंटरमीडिएट की डिटेल भर लेंगे, इंटरमीडिएट का बोर्ड डालना होगा, जो भी बोर्ड होगा। इसी तरीके से उत्तीर्ण करने का महीना और वर्ष डालना होगा और परिणाम की स्थिति आप लोगों को यहाँ पर वो चूज करनी होगी। पास रोल नंबर आप लोगों को यहाँ पर डालना होगा। रोल नंबर डालने के बाद प्रमाण पत्र, अंक पत्र, क्रमांक आप लोगों को डालना होगा। डालने का अधिमानी अर्हता वाले ऑप्शन पर आप लोगों को आना होगा। क्या आपने D O E A double C N I E L I T से कंप्यूटर का ओ लेवल का प्रमाण पत्र प्राप्त किया है? अगर ओ लेवल का प्रमाण पत्र आपके पास है तो इस पर यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। क्या आपने दो साल की न्यूनतम अवधि के लिए प्रादेशिक सेना में काम किया है? अगर काम किया है तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। क्या आपने राष्ट्रीय कैंडिडेट कोर बी का प्रमाण पत्र प्राप्त किया है? तो यस कर देंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट ऑप्शन आप लोगों के पास आएगा पता। तो सबसे पहले आप लोगों को पत्राचार का जो पता होगा वो भरना होगा। लाइन वन में आपको गांव, मोहल्ले, कस्बे का नाम, दूसरे वाले में आपको पोस्ट ऑफिस, तीसरे में तहसील, चौथे में आप लोग स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे, जिला चूज कर लेंगे, पिन कोड भर लेंगे। और परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस दोनों सेम है, तो इस पर जो ऑप्शन जो मैंने दिखाया इस पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद प्रीव्यू एंड सबमिट इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो आप लोगों ने जो भी डिटेल भरी होगी वो सारी डिटेल आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगी। ये डिक्लेरेशन आप लोगों को टिक कर देनी होगी। सारी डिक्लेरेशन पर टिक करने के बाद नीचे आप लोग आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर जो कैप्चा ये दिखाई दे रहा है, ये कैप्चा आप लोगों को भरना होगा। कैप्चा भरने का submit and next OTP activation, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। अगर आप तो कैप्चा रीड नहीं कर पा रहे हैं तो कैप्चा को रिफ्रेश भी कर सकते हैं, दूसरा कैप्चा आप लोग भर सकते हैं। तो यहाँ पर कैप्चा फिलअप कर देंगे और सबमिट एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो इस तरीके का आएगा। डियर, आपका जो नाम होगा वो लिखा हुआ दिखाई देगा। आपका प्राथमिक पंजीकरण यूपी पीआरबी पोर्टल में हो गया, में गया है। आपके लिए खाता बनाया गया है। नीचे दिए गए बटन को लॉगिन करके अपने ऑनलाइन पंजीकरण को पूरा करने के लिए प्रयोग करें। आपका पंजीकरण नंबर आपको दिखाई देगा, इसको आपको नोट करके रख लेना है। एक्टिवेट थ्रू ओटीपी, ये जो ऑप्शन आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाया गया है, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, जन्म तिथि डालनी होगी, ओटीपी डालनी होगी, कैप्चा डालना होगा और एक्टिवेट वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो आप लोगों के पास इस तरह का इंटरफेस आएगा। Your registration is activate, इसको यहाँ से ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे अपने पास लॉगिन का जो पेज होगा वो खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, कैप्चा डालना होगा और लॉगिन करना होगा। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आप लोग यहाँ देखेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे फीस वाला जो इंटरफेस होगा वो आपके सामने आएगा। यहाँ पर चार सौ रुपये जो फीस है वो कट रही है सभी के लिए। पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से जिस भी माध्यम से आप लोग अपनी जो फीस है वो पे करना चाहते हैं वो फीस पे कर देंगे। जैसे ही आप लोग फीस पे कर देंगे, यहाँ पर मैं यूपीआई से पे करके दिखा रहा हूँ, तो यूपीआई क्यूआर पर सिंपली क्लिक करके आप लोग क्यूआर सेलेक्ट कर लेंगे। क्यूआर सेलेक्ट करने के बाद आप लोग क्यूआर से फीस जो है वो पे कर देंगे। जैसे ही आप लोग फीस पे करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड का जो सेक्शन होगा वो आएगा, photograph, signature and documents upload. तो सबसे पहले आप लोगों को अपना जो फोटो होगा वो अपलोड करना होगा। फोटो का साइज यहाँ दिखाई दे रहा है। सिग्नेचर आप लोगों को अपलोड करने होंगे। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने आते हाई स्कूल की जो मार्कशीट होगी वो आप लोगों को यहाँ अपलोड करनी होगी। इंटर की मार्कशीट अपलोड करनी होगी और जाति प्रमाण पत्र यहाँ पर आप लोगों को अपलोड करना होगा। और जाति प्रमाण पत्र के बाद आप नीचे आएंगे, आपको निवास प्रमाण पत्र जो होगा वो आप लोगों को यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो सारे डॉक्यूमेंट्स जब अपलोड कर देंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो इस तरीके से सही का निशान आ जाएगा। तो जब डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे तो फाइनल सबमिशन वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। फाइनल सबमिशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपका नाम दिखाई देगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा, you have successfully complete your application in Uttar Pradesh police requirement. तो आप लोगों के सामने इस तरीके से दिखाई देगा। अब आप लोगों को, आप लोगों का जो form है उत्तर प्रदेश police भर्ती का जो form है constable वाला, वो सही तरीके से भरा जा चुका है। अब आप लोग उसको प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग इस form को प्रिंट भी कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को इस वीडियो में सारा का सारा प्रोसीजर बता दिया step by step कि आप लोग किस तरीके से कैसे जो उत्तर प्रदेश police constable की भर्ती निकली है उसका जो form है वो भरेंगे। सारे स्टेप मैंने सही तरीके से समझाए हैं। तो आप लोगों को अगर कहीं पर कोई भी दिक्कत अगर अभी भी आ रही हो form भरने में तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में jankari को प्राप्त कर लेना। और आप लोगों को मेरे द्वारा बताई गई jankari कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। और आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।